प्रभु यीशु के मधुर नाम में फिर से आपको स्वागत है Kalaam E Aashish में। आज फिर हम मिलकर पवित्र शास्त्र बाइबल को देखने के लिए, मनन करने के लिए प्रभु ने एक और सुंदर मौका हमें दिया है। मैं आप सबों को इसमें स्वागत करते हैं। हमें जरूर, मैं विश्वास करता हूं कि ये जरूर आपके जीवन के लिए बड़े आनंद और अनुग्रह के समय होंगे और मेरे साथ मिलकर हम वचन को देखेंगे। हाँ, जरूर ध्यान रखिए, आपके अटेंशन का बहुत ज़रूरत मुझे है। आज के विचार के लिए मैं आपके सामने पढ़ना चाहूंगा लूका रे सुसमाचार पहले अध्याय की 25वीं आयत। लूका रे सुसमाचार पहले अध्याय की 25वीं आयत। The Gospel of Luke chapter 1 verse 25. मनुष्यों में मेरा अपमान दूर कर, करने के लिए प्रभु ने इन दिनों में कृपा दृष्टि करके मेरे लिए ऐसा किया है। मेरे साथ आप मिलकर बोलिए, मनुष्यों में मेरा अपमान दूर करने के लिए प्रभु ने इन दिनों में कृपा दृष्टि कर कर मेरे लिए ऐसा किया है। मनुष्यों के बीच में आपकी हर परिस्थितियों को जानने वाला प्रभु ये चाहते हैं, ये काम करते हैं कि आपके अपमान दूर हो, आपके दुख दूर हो जाएं। वो देखकर हाथ बांधकर बैठने वाला नहीं है परमेश्वर, बल्कि आपके दुख को, तकलीफ को हटाने के लिए काम करने वाला परमेश्वर है। हालेलुया। हम जानते हैं, इस वचन को मैं बताना चाहूंगा, इस वाक्य को या जो वचन हमने पढ़े हैं वो कौन थे? इलीशबा नाम की एक स्त्री ने कहा था। ये हो सकता है आप जानते हैं, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले प्रभु यीशु के इस दुनिया में आने के पहले उनके रास्ते को, राह को तैयार करने के लिए प्रभु के द्वारा निश्चय किए हुए या अभिषेक कर कर भेजे हुए एक अभिषिक्त व्यक्ति थे यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले। उनके जन्म के पहले की बात हमने पढ़ी थी, आज हम विचार कर रहे हैं। उनके मम्मी जी की वचन है जो कहा था वही बात हमने पढ़ी थी। मनुष्यों में मेरे अपमान को दूर करने के लिए इन दिनों में परमेश्वर की कृपा दृष्टि मुझ पर हुई है। यकीनन आप अपने दाहिना हाथ अपने छाती पर रखकर ये बोलिए, इन दिनों में परमेश्वर की कृपा दृष्टि मुझ पर हुआ है। आज परमेश्वर की कृपा दृष्टि मुझ पर हुई है कि मनुष्यों के बीच में मेरे जो अवस्था है वो बदलने के लिए, मेरे अपमान दूर करने के लिए, मेरे दुख को दूर करने के लिए, मेरे मेरे अशांति को दूर करने के लिए परमेश्वर की कृपा दृष्टि मुझ पर हुई है। देखिए, इस परिवार के बारे में हम पर बताया गया है, इस परिवार किस प्रकार का था। इसी अध्याय के छठे आयत में हम पढ़ते हैं। इलीशबा के हस्बैंड का नाम था जकरिया, वो एक याजक था। और ये दोनों उनके वंश को देखे तो बड़े थे। मैं आपको पढ़कर बताऊंगा। यहूदियों के राजा हेरोदेस के समय अबिया के दल में जकरिया नाम का एक याजक था। उसकी पत्नी हारून के वंश की थी, जिसके नाम इलीशबा था। तो कहने के लिए, पुरखापन बताने के लिए बहुत कुछ इनको थे। आज भी लोग इस कदर है, उससे कोई मतलब तो निकलते नहीं है, लेकिन फिर भी लोग बन, मेरे मेरे पापा वो थे, मेरे बड़े दादा, मेरे परदादा, मेरे फूफा वो है, ये हैं, सब कुछ। हम ये डींग मारने में बहुत ये थे, लेकिन इनको देख लिए ये सब था। वे दोनों परमेश्वर के सामने धर्मी थे। एक बात पूछूं, नाराज ना होना, आप और आपके पत्नी के बारे में क्या है? हम्म आप अगर वैवाहिक जीवन बिताने वाले विवाहित है तो आप और आपके बारे में इस वचन के सामने आपका क्या कहना है? आपके व्यक्तिगत जीवन के बारे में क्या आप धर्मी हैं? इनके बारे में बता रहे हैं, इस परिवार के बारे में बता रहे हैं, वे दोनों परमेश्वर के सामने धर्मी थे। हाँ, इंसान के सामने की बात नहीं, इंसान के सामने धर्मी हम बन सकते हैं, दिखावे की बात हम, लेकिन माफ करना, मैं कुछ यूं ही कह रहे आपको, ये सच्चाई की बात है, है ना? दिखावे के जीवन हिपोक्रेटिक है वो, वो परमेश्वर पसंद नहीं करते हैं। भले दुनिया आपके बारे में कुछ भी बोले, कितना भी धर्मी हो, हृदय को पहचानने वाला परमेश्वर, हमारे विचारों को जानने वाला परमेश्वर, दूर से ग्रहण करने वाला परमेश्वर है। वो परमेश्वर के सामने धर्मी होने के लिए परमेश्वर हमसे चाहते हैं। मेरे और आपके बारे में परमेश्वर का कहना क्या है? धार्मिक होना अलग बात है, धर्मी होना अलग बात है। हम्म, यहां पर धर्मी होने के बात कर रहे हैं, धर्म के काम करने वाले, धार्मिकता के काम करने वाले, दोनों पति पत्नी दोनों। सो वो अभी भी उनका बच्चा नहीं था, उसका परिवार के बारे में बता रहे। आपके परिवार के क्या हालत है भाई? क्या आप धार्मिकता के एक जीवन आप बता रहे हैं प्रभु के सामने, परमेश्वर के सामने, खुदा परमेश्वर के सामने एक धार्मिक जीवन, धार्मिकता के जीवन। वचन कहते हैं प्रभु के परमेश्वर के सामने वो धर्मी थे। अब धर्मी होने के लिए परमेश्वर चाहते हैं। नंबर टू, और प्रभु की सारी आज्ञाओं और विधियों पर निर्दोष चलने वाले थे। एक या दो, ये नहीं। आज के जमाने में आप पूछेंगे ऐसा कौन मिलेगा? मिलेगा भाई, आप कोशिश कीजिए। हम्म, देखिए, परमेश्वर की सारी आज्ञाओं और विधियों पर निर्दोष चलने वाले थे। सारे विधियों पर पवित्र शास्त्र बाइबल लिखा गया है। ये कहानी नहीं बताया है, घटना बताई गई। उनके जीवन के बारे में परमेश्वर की बयानात है। आज आपके बारे में लिखा गया है तो आपके बारे में ये बोलेगा कि परमेश्वर की सारे विधियों को पालना करने वाले हैं। धार्मिक कहते हैं, पवित्र शास्त्र लेकर चलते हैं, लेकिन पालना करने की बात आने के समय कहां पर है? आपकी स्थिति क्या है? परमेश्वर के सारे विधियों को, आज्ञाओं पर निर्दोष चलने वाले थे। उस बात में भी कोई गलती निकाल न सकते थे। तीसरे, निर्दोष चलने वाले थे, तो आज्ञाओं को पालना करने वाले। Then third, a blameless walk, निर्दोष चाल चलन रखने वाले, दुष्टों के युक्ति पर नहीं चलने वाले थे वो, परमेश्वर के भय मानते हुए चलने वाले थे। भजन संहिता एक के एक में हम पढ़ते हैं चाल चलन किस प्रकार का होना है, तो इनके चाल चलन सीधे थे, सिद्ध था। हम्म, और प्रार्थना करने वाले थे ये, क्योंकि नीचे लिखा है तेरी प्रार्थना सुन ली है, तेरहवीं आयत में एक स्वर्गदूत आकर बोला तेरी प्रार्थना सुन ली है, तो प्रार्थना करने वाले थे। They had a prayerful life. और पांचवी बात, परमेश्वर पर विश्वास रखने वाले थे, आस रखने वाले थे। किस बात की प्रार्थना किया है? जरूर एक संतान के लिए उन लोगों ने प्रार्थना किया होगा, तभी तो बोला है तेरे प्रार्थना सुन लिए गए हैं और तुझे एक संतान मिलेगा। तो मैंने क्या क्या बात बोला? पांच बात आपके सामने बोला इनके खूबी। नंबर वन, परमेश्वर के सामने धर्मी थे। नंबर टू, परमेश्वर की विधियों को पालना करने वाले, अनुपालना करने वाले थे। नंबर थ्री, ब्लेमलेस वॉक, एक पाक चाल चलन उनके थे, पवित्र चाल चलन उनका था। चौथी बात क्या है? प्रेयरफुल लाइफ, प्रार्थना के जीवन था उनके। पांचवी बात, प्रभु पर भरोसा रखने वाले, विश्वास रखने वाले थे। आपके जीवन की अवस्था क्या है भाई? हो सकते हैं प्रार्थना जरूर करने वाले हैं, लेकिन बाकी के बात आप कितने भी धार्मिक हो, धार्मिक हो, प्रार्थना करने वाले हो, आपके चाल चलन भी सही सोना होना चाहिए, ब्लेमलेस वॉक, और परमेश्वर पर भरोसा, अटूट भरोसा होना चाहिए। लेकिन एक बात मैं बोलूं, इसके बावजूद इनके जीवन में एक कमी थी, उनके कोई भी संतान न थी।
उनके कोई भी संतान नहीं थी। तो आप कितने भी आदमी हो, कमी आपके जीवन में हो सकते हैं, लेकिन उसके पीछे परमेश्वर का भी कुछ मकसद है। हो सकता है आपको परमेश्वर कुछ सिखाना चाहते हैं, हो सकता है आपके विश्वास को बढ़ाना चाहते हैं, हो सकते है परमेश्वर पर आपकी भरोसे के गहराई कितना है आपको भी समझाने के लिए। अटूट भरोसा अगर आपके परमेश्वर पर है तो परमेश्वर जरूर आपको उत्तर देगा। जब परमेश्वर उत्तर देगा वो इतने महान होंगे कि दुनिया उसको नाप न सकते हैं, सोच न सकते उस रीति में। प्रभु यीशु ने भी कहा, हम्म, स्त्रियों में से जन्म पाए हुए में से यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले से महान और कोई नहीं है। ऐसे एक पुत्र को परमेश्वर ने दिया। खैर मैं वापस आना चाहूंगा। क्या है, हमने पढ़ा उनके जीवन की अवस्था क्या था। इतने सारे खूबियां उनके जीवन में थे, लेकिन उनको संतान नहीं थे, इसलिए वो बिलखते नहीं थे। उस कमी की वजह से परमेश्वर की प्रार्थना उनकी रीति में अभी तक जब तक बच्चा नहीं मिला था उनको उत्तर सुना नहीं थे, लेकिन वो प्रार्थना नहीं छोड़ी। आपके बारे में क्या है? हम में से कई लोग ऐसे हैं, एक दिन प्रार्थना करेंगे, दो दिन करेंगे, एक हफ्ता, दो हफ्ता, एक महीना, तीन महीना, इसके बाद प्रार्थना भी भूल जाएगा, विश्वास भी चले जाएंगे। वो प्रार्थना करने से कोई फायदा नहीं। मैं तो बहुत प्रार्थना किया पर कोई उत्तर नहीं मिला। हम्म, यही आपका कहना है। लेकिन उत्तर नहीं मिलने का कारण क्या है वो कभी ढूंढा? ये भी तो जरूरी है भाई। आपके जीवन को, आपके चाल चलन को वचन के सामने, वचन की पालना में कोई कमी खटी तो नहीं आई। यह ना ढूंढते हुए प्रभु ने आंसर नहीं दिया, इसलिए मैं आगे प्रार्थना ही नहीं करूंगा, बाइबल पढ़, पढ़ना भी बंद करूंगा और आराधना में जाना ही बंद करूंगा। हो सकता है आप में से कुछ ऐसे भी हैं, अगर आप उस प्रकार के एक व्यक्ति हैं तो, प्रार्थना बंद किए हुए व्यक्ति है तो, आराधना में जाना बंद किए हुए व्यक्ति है तो मन फिराओ, वापस आ जाओ। ये वचन आपके लिए है, क्योंकि प्रभु नहीं चाहते कि आप इस कदर आगे बढ़ते जाए। आशीष पाने के लिए, आप अनुग्रह पाने के लिए परमेश्वर चाहते हैं। वो चाहते हैं कि आपकी प्रार्थना के उत्तर दो, लेकिन आप उसके कारण क्यों उत्तर नहीं मिला उसको पहचाने, परखे, समझे। ये लोगों को देखिए, इनकी प्रार्थना के उत्तर नहीं मिला, लेकिन प्रार्थना नहीं छोड़ी, विश्वास में कमी नहीं आई।
धार्मिक जीवन बिताने में कमी नहीं आई, परमेश्वर के वचन के अनुसार के चाल चलन बंद नहीं किया, दुनिया के पीछे नहीं गए, प्रभु के वचन के अनुसार वो रहा। अंत में वो दिन आ गया, एक स्वर्गदूत आ गया और उनको कहा, तेरहवीं आयत, तेरी प्रार्थना सुन ली है, तेरी प्रार्थना सुन ली है। देखिए वो दिन आ रहे आपकी प्रार्थना सुनने का, आपकी प्रार्थना के उत्तर का दिन आ गया है। अगर आप मसीह यीशु पर भरोसा रखने वाले हैं तो, प्रभु यीशु को अपनाए हुए एक व्यक्ति है तो आपकी प्रार्थना सुन ली जाएगी। क्योंकि प्रभु यीशु ने बोला, यीशु के नाम में पिता से जो भी मांगोगे वो मिलेगा। यीशु से मांगना है तो यीशु का होना जरूरी है। क्या आप यीशु को अपनाए हुए एक व्यक्ति हैं? आपके जीवन के उद्धारकर्ता के रीति में आपके जीवन के सब कुछ वो है कर कर आपके जीवन यीशु को सौंपे हुए एक व्यक्ति है, नहीं तो आज उसका समय है, यीशु को अपनाइए। बोलिए, यीशु मुझे आपके संतान बना ले, क्योंकि ये आपकी इच्छा है कि मुझे बचाना, इसलिए आप इस दुनिया में आए। इस बात को मैं विश्वास करता हूं। कालवरी में आप अपने जीवन इस बात के लिए कुर्बान किए हैं, ये मैं जानता हूं और विश्वास करता हूं, अंगीकार करता हूं कर कर यीशु के पास आप आइए। ये मौका आपके लिए है, आपकी प्रार्थना सुन ली जाएगी। तो स्वर्गदूत ने उससे कहा, हे जकरिया, तेरी प्रार्थना सुन ली गई है, तेरी पत्नी इलीशिबा से तेरे लिए एक पुत्र उत्पन्न होगा, उसका नाम यूहन्ना रखना तू। हम्म? जब प्रभु के उत्तर आपको मिलेगा, तीन तीन बात वहां पर बताया गया। नंबर वन, भयभीत न हो, आपके भय निकल जाएगा, आपकी प्रार्थना के उत्तर मिल जाएगा। उत्तर के स्वरूप में आप जो जानते हैं, मांगते हैं, वो आपको दिया जाएगा। प्रार्थना सुनना, प्रार्थना के उत्तर मिलना। मैं तीन बात बोला, भय निकल जाएँगे, प्रार्थना सुन ली जाएगी, प्रार्थना के उत्तर मिल जाएगी।
वो दिन आ गया है। यहां पर हम देखेंगे, हम्म, और फिर बोला तुझे आनंद और हर्ष होगा और बहुत सारे लोग आनंदित होंगे। ना सिर्फ आप आनंदित होंगे, आपके द्वारा, आपके उत्तर के द्वारा, परमेश्वर के द्वारा देने वाले उत्तर के द्वारा बहुत सारे लोग आनंदित हो जाएंगे। परमेश्वर आपके बारे में भी यही चाहते हैं। जब वो परमेश्वर वो करेगा, जैसे कि भजन संहिता में हम पढ़ते हैं, ये यहोवा के द्वारा किया गया है, हमारे दृष्टि में आश्चर्य की बात है। भजन संहिता 118 के 23 में ये हम पढ़ते हैं और हम आनंदित हो जाएंगे, झूम उठ सकते हैं, उस कदर का काम परमेश्वर करेंगे। हमारा परमेश्वर उत्तर देने वाला परमेश्वर है। और इस बात जकरिया को कहा गया था, वैसे कि वैसे परमेश्वर ने जब पूरा किया है तो अभी तक इलीशबा को लोग बांझ कहती थी, समाज में वो निंदा के पात्र थे, लेकिन परमेश्वर जब उत्तर दिया गया है, निंदा तो हट गए है। वो दिन आपके जीवन में आ गया है। वो अपने कृपा दृष्टि मेरे ऊपर रखकर मेरे लिए ऐसा किया है। कृपा दृष्टि आपके ऊपर रखने वाला परमेश्वर है। आपकी अवस्था को बदलकर, आपके दुख को हटाकर, लंबे समय के आपकी प्रार्थना के उत्तर देकर आपको आनंदित करने वाला परमेश्वर जीवित परमेश्वर है, वो प्रभु यीशु ही है। लेकिन उत्तर तभी मिलेगा आपके चाल चलन से ही हो। उत्तर तभी मिलेगा जब आप परमेश्वर की वचन को मानेगा, परमेश्वर के वचन ग्रहण करेगा, परमेश्वर के वचन को अपनाकर उसी के अनुसार के एक चाल चलन बिताएगा। प्रभु चाहते कि आप प्रभु के संतान बन जाए। वचन एक आते हैं, यीशु को जो भी अपनाते हैं, अपना उद्धारकर्ता कर कर मानते हैं, अंगीकार करते हैं, वही यीशु के संतान बनते हैं।
यीशु की इच्छा, परमेश्वर पिता परमेश्वर की इच्छा है आप भी परमेश्वर की आनंद को, परमेश्वर की इस उद्धार को अनुभव करें, अपनाएं, तब जाकर आपकी प्रार्थना के उत्तर मिलेगा। पापियों की प्रार्थना परमेश्वर सुनते नहीं है। पापी को धर्मी बनाने के लिए प्रभु यीशु इस दुनिया में आया, अपने जीवन कालवरी के सूली पर कुर्बान कर दिया, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वो नाश न हो परंतु अनंत जीवन पाए। इसलिए पिता ने यीशु को इस दुनिया में भेजा। यीशु ने अपने आप को कुर्बान इसलिए कर दिया ताकि उसी के द्वारा आप उद्धार पा सके, परमेश्वर के संतान बन सके, आप परमेश्वर के अनुग्रह के पात्र बन जाए। परमेश्वर यही चाहते हैं। आज आपको सुंदर मौका है, क्या आप इस यीशु को अपनाएंगे? आपके जीवन की निंदा हट जाएगी, आपकी प्रार्थना सुन ली जाएगी, आपकी प्रार्थना के उत्तर मिल जाएगा, आनंद आपके होंगे, आपके द्वारा कई लोग आनंदित होगा। उसके लिए प्रभु आशीष दे। दयालु, प्रेमी और अनुग्रहकारी पिता, हम आपको धन्यवाद देते हैं आज के सुंदर वचन के लिए। हम पर कृपा दृष्टि करने वाला परमेश्वर आप ही है। हमारे इंसान के बीच में हमारी जो अवस्था है उसको बदल कर शांति, अनुग्रह और आनंद देने के लिए आप सक्षम परमेश्वर है। आज आपके सन्निधि में जितने लोग हैं प्रार्थना कर रहे हैं और जो लोग आपको अपनाने के लिए प्रार्थना किया है उन्हें आशीष कीजिए, उन्हें आपके संतान बना लीजिए। जो प्रार्थनाएं ये लोग आपके सन्मुख रखा है उनके उत्तर देकर उन्हें आशीषित कीजिए। आपने हमारे प्रार्थना सुन लिया, धन्यवाद। आप जो अधिकार मुझे दिए गए पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम से मैं इन लोगों को आशीषित करते हैं, आपके आशीष में बढ़ते जाने पाए। आमीन। प्रभु आपको आशीष दे। मुझे बुलाना ना भूलिए। अगले हफ्ते भी इसी समय इसी चैनल में हमारे मुलाकात होंगे। तब तक प्रभु की उपस्थिति, अनुग्रह और शांति आपके साथ बने रहे। प्रभु आपको आशीष दे। आमीन। God bless you.